Okay, Hare Krishna devotees, आज बहुत ही विशेष दिन है। आज हमारे बीच में हमारी सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन है his grace Radheshyam Prabhu ji. Prabhu ji is world's number one youth preacher. कई सारे यूथ हैं जो कि भूत बन चुके थे, लेकिन वो, लेकिन भूतों को वापस यूथ बनाने का जो जिम्मा लिया है वो लिया है his grace Radheshyam Prabhu ji ने। और मेरी जो जर्नी रही है इसमें शुरू से लेकर अभी तक मैंने बहुत कुछ सीखा है his grace Radheshyam Prabhu ji से। और पुणे में तो प्रभु जी ने खैर रेवोल्यूशन लेकर के आए हैं। पुणे जो है हमारी एजुकेशनल कैपिटल मानी जाती है, कई सारे इंस्टीट्यूट्स हैं वहां पर और वो वहां पर बच्चे आते हैं वहां पर अपना करियर बनाने के लिए। और वहां पर Prabhu ji has created a revolution. तो वहां पर दो टेम्पल्स हैं पुणे के अंदर, एक तो कैंप में है जो कि एक, एक तरह का आर्मी कैंप रहा है और वहां पर बहुत अच्छी प्रीचिंग हुई उसके माध्यम से। और अब तो खैर एनबीसीसी एक बहुत ही बड़ा टेम्पल है जो कि और बड़े सुंदर तरीके से जो चल रहा है पुणे में। और प्रभु जी उस एनबीसीसी सेंटर के प्रेसिडेंट भी हैं और प्रभु जी के माध्यम से कई हजारों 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 यूथ जो हैं उनको डायरेक्शन मिली, उनका कैरेक्टर बिल्डअप हुआ है। और मेरी भी भक्ति में शुरू से लेकर के अभी तक और बाकी जिंदगी जितनी मेरी बची हुई है उसमें भी मेरे लिए प्रेरणा के स्रोत बने रहेंगे his grace Radheshyam Prabhu ji. तो हमने सोचा कि आज आप सबके सामने लेकर के आए हम his grace Radheshyam Prabhu ji को, कि लोग मानते हो कि Amogh Lila Prabhu is the source of my inspiration, but who is my source of inspiration? तो वो है his grace Radheshyam Prabhu ji. तो आज हमारे बीच में है, तो प्रभु जी का मैं हृदय से हार्दिक स्वागत करना चाहूंगा। Very very warm, very respectful welcome to source of inspiration of hundreds and thousands and thousands of youths, his grace Radheshyam Prabhu ji. So Prabhu ji आपका हार्दिक स्वागत करना चाहूंगा मैं। और uh, प्रभु जी अक्सर ना डिवोटीज जानना चाहते हैं आपके बारे में, क्योंकि आपकी वजह से तो हजारों हजारों यूथ्स हैं जो कि आज कृष्ण भक्ति को अपना रहे हैं, स्पिरिचुअल स्पिरिचुअलिटी को अपना रहे हैं, और लाइफ में डिस्ट्रैक्शंस हैं, हजार तरह की प्रॉब्लम्स हैं, उनसे बचने के लिए वो ढूंढ रहे हैं क्या किया जाए, and finally they come to Krishna consciousness. लेकिन जो उनको लेकर के आ रहे हैं वो है Radheshyam Prabhu जी। भला वो खुद कैसे भक्ति में आए? क्योंकि मैंने भी ना 2011 में आपके, आपके बारे में मैंने कुछ सुना था कुछ फ्रॉम सम डिवोटीज, लेकिन वो बहुत ही जेनेरिक सा था और that was not really, I thought it was not the right kind of information. तो मैं जब भी बताता भी था तो मुझे कन्विक्शन नहीं होती थी कि ना ये वाकई मैं सही बता रहा हूँ कि नहीं बता रहा हूँ। सो that's why हम चाहते हैं कि ना आपके मुख से हम सुने what is the most authentic version of how you came to Krishna consciousness, और आपकी जर्नी को जान करके कई सारे यूथ्स हैं जिनको इंस्पिरेशन मिलेगी। तो Prabhu ji please, please share your journey how you came to Krishna consciousness. It will be very very inspiration for all of us.
Hare Krishna. Thank you Amogh Lila Prabhu, it's a very great, मेरी बड़ा सौभाग्य है uh, आपके साथ इस तरह के इंटरव्यू करने के लिए आपके साथ।
हाँ, मैं भी आपके अनेक वीडियो सुनता हूँ। हाँ, बहुत अच्छे अच्छे तरीके से आप छः मिनट में पाँच मिनट में बहुत महत्वपूर्ण विषयों को संक्षिप्त रूप में आप बता देते हैं आप। हाँ, मैं जब द्वारका मंदिर में आया था दिल्ली में, आपने भागवतम क्लास देने के लिए बोला था मुझे, उस समय मुझे यूट्यूब वर्ल्ड के बारे में कुछ मालूमात नहीं था मुझे, इसलिए मैं जानता नहीं था कि प्रभु जी कितने बड़े हैं। हाँ, बाद में मुझे पता चला कुछ सालों के बाद। हाँ, तो आप तो सबके प्रशंसा करते हैं, सब भक्तों के गुणगान गाते हैं आप, सब महाराज जी लोग ISKCON में आपसे प्रसन्न हैं। अभी हाल ही में <clears throat> एक दो भक्त लोग एक वीडियो भेजे मुझे, दो मिनट तीन मिनट का, उसमें amogh lila prabhu का आपका वीडियो था, उसमें बता रहे बता रहे थे आप कि radheshyam prabhu कैसे कृष्ण भावनामृत में आए। हाँ, तो पहले वो डिबेट किया कि भगवान नहीं है करके, उसके बाद उसके बाद कोई भक्त मुझे प्रचार किया ISKCON में, उसके बाद मैं भक्ति में जुड़ गया करके आपने बोला था।
हाँ। <laughs>
और बाद में मैं आपको पूछा था उसके बारे में, आपने बोला कि किसी 2010 2011 में किसी भक्त <clears throat> कोई जब पुणे में आए थे, किसी भक्तों का कुछ झुंड था, उसमें से किसी ने बोला आपको, आपको मालूम नहीं कौन है वो, आ, ऐसे बोले आप। तो आपने मुझे पूछा था कि आप बताइए आपके जीवन में आप क्या पहले आपका कन्विक्शंस क्या थे कृष्ण भावना आने के पहले।
जी। Yes, yes. Yes, Prabhu.
तो आ, मैं जब बचपन में आ, शायद दूसरी नहीं तो तीसरी कक्षा में आ, सड़क में चलते समय ऐसे मैंने सुना, सहना भवतो सहनम पुनक्तु मंत्र का उच्चारण सुनते हुए पहली बार वेदों के मंत्रों का उच्चारण सुनकर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा मेरे ऊपर। तो उसके बाद उधर तुरंत अंदर पहुंच गया और टीचर को बोला कि मुझे भी वैदिक पाठशाला में लीजिए। वो बोले जरूर लेंगे, लेकिन पिताजी को लेके आना पड़ेगा आपको। लेकिन पिताजी को हमने विनती किया, पिताजी ने मना कर दिया, बोले कि अरे ये तो बहुत गरीब ब्राह्मण बच्चे जाते हैं उधर, तुमको सिखाने के लिए मैं एक ब्राह्मण टीचर को बुला लूंगा घर में, हाँ? तुम बढ़ो आगे बढ़ो, कुछ डॉक्टर बनो, इंजीनियर बनो, उसके बाद देखेंगे, ऐसे बोले। तो घर में रहा मैं। उसके बाद पांचवीं कक्षा में मुझे एक प्रेरणा मिली कि टीचर ने पूछा आप लोगों को क्या बनना है, एक एक स्टूडेंट को पूछा उन्होंने। जब मेरे टर्न आया मैंने बोला ब्रह्मचारी बनना है हमको, ब्रह्मचारी बनकर हमको प्रचार करना है।
My God. <laughs>
हमको हमने देखा कि साधुओं को देखा हमने, कुछ तो आकर्षण था साधुओं की, साधु महात्मा की ओर, और सन्यासी ब्रह्मचारी इनसे बहुत आकर्षण था मुझे। तो बाद में कुछ आध्यात्मिक विषयों के बारे में पढ़ना चालू हो गया था पांचवीं कक्षा से। पांचवीं कक्षा से दसवीं कक्षा के अंदर मैंने लगभग चालीस क्रिश्चियन कोर्सेज की, बाइबल कोर्सेज, करस्पॉन्डेंस कोर्सेज।
Wow.
तो मेरे पिताजी ने बोला था कि इस, इस इन कोर्सेज को करने से, कॉम्प्रिहेंशन करने से तुम्हारी इंग्लिश के लिए इंग्लिश का डेवलपमेंट भी होगा और अच्छे गुणों को तुम सीखोगे।
My God.
इस तरह मैं एक एक करके एक एक कोर्स में दस लेसन पंद्रह लेसन होता था ऐसे ऐसे। और क्रिश्चियन चर्चेस के साथ अच्छा संबंध जुड़ गया और मेरे अंदर कुछ मिशनरी स्पिरिट हो, वो उन लोगों से सीखा मैंने। और उनमें से एक मेरा निकट मित्र था, वो बोल रहा था कि चर्च में आकर ज्वाइन करो। मैंने सोचा कि पहले पढ़ाई होने के बाद देखेंगे, ज्वाइन करेंगे, सोचा था मैंने। बीच में सातवीं कक्षा में रामकृष्ण मिशन के कुछ किताब मिले, हाँ, उसको पढ़कर प्रेरणा मिला कि अभी हम रामकृष्ण मिशन में ज्वाइन करते हैं।
Okay.
तो पिताजी को अनुमति लेकर बैग को पैकअप कर लिया। मैं ऐसे निकल कर जा रहा था, खिड़की से पिताजी ने वापस बुला लिया। बोला वाह, बोले कि तुम मूर्ख हो क्योंकि तुम्हारा पढ़ाई नहीं हुआ है पूरा, और तुम सही ढंग से इस आध्यात्मिक विषयों को समझे बिना तुम शरणागत होना अच्छा नहीं है। तुमको जो किताब चाहिए बोलो, मैं खरीद कर दूंगा, पहले तुम कुछ डिग्री प्राप्त कर लो, उसके बाद लोग जब तुम बोलोगे लोग सुनेंगे, ऐसे बोले। ठीक है, मैं मान लिया उनकी बात, घर में ठहर गया। उसके बाद पढ़ते पढ़ते दसवीं कक्षा के बाद पिताजी ने एक बार भगवत गीता दी मुझे, लेकिन वो भगवत बहुत अच्छा भगवत था। श्रीनिवास आचार्युलू करके एक श्री वैष्णव के एडिशन था वो, उसको पढ़ने से बड़ा असर पड़ा मेरे ऊपर।
Oh. Okay.
उसमें वैष्णव का पिक्चर था, वो भी शेवन हेड था, ऐसे तिलक पाना था, और जब वो रात को भी सो रहा है, भगवान उसको ऊपर से देख रहे हैं, योगक्षेम वहां में हम, इस तरह।
Okay. Oh.
तो मैं उस वेशभूष को देखकर इच्छा हुआ कि मैं भी इस तरह का वैष्णव बनना चाहता हूँ, ऐसी इच्छा थी उस समय। और लेकिन फिर सिर्फ देखा था, उसके बाद अभाग्यवश मैं ज़्यादा वैष्णव का संग नहीं मिला, अनेक संस्थाओं में गया, जैसे कि क्योंकि one fiftieth year of Ramakrishna, Ramakrishna Paramahamsa का उनका जन्म हुआ था एटीन थर्टी सिक्स में, तो वन फिफ्टियथ ईयर का मतलब है नाइनटीन एटी सिक्स में एक कंपटीशन हुआ सारे भारत में, तो मैं भी उनके जीवन चरित्र के बारे में लिखा था, उसका सेकंड प्राइज मिला।
Okay.
वो लोग बड़े बॉक्स में पूरा Vivekananda books, Ramakrishna mission books दोनों भेज दिया, घर में आ गया।
Oh.
तो मैं दो तीन महीने में सब किताबों को पढ़ता रहा, मायावादी किताबों को पढ़ता रहा ऐसे। तो उसके बाद रामकृष्ण मिशन में भी गया, अनेक संस्थाओं में गया, चिन्मया मिशन में गया, जैसे अलग अलग संस्था में जाकर लोगों को मिलना, पूछताछ करना।
Okay.
मेरे ग्रुप था विद्यार्थियों का, लगभग हम लोग बीस पच्चीस लोग थे, अलग अलग लोग अलग अलग संस्था से जुड़े थे, हैं? साथ में आकर आत्मचर्चा करना इस तरह है। लेकिन अनेक लोग हम में से सोच रहे थे कि हम जीवन को डेडिकेट करना चाहिए कुछ मिशन में। एक मित्र है मेरा निकट मित्र, वो राष्ट्रीय संस्कृत संस्था है, उसमें फुल टाइम है वो भी, वो संस्कृत दस दस दिन में सिखाता है, स्पोकन संस्कृत, ऐसे पूरा जीवन उसमें ही बिता रहा वो ऐसे।
Wow.
इस तरह उसका रुचि संस्कृत के ऊपर थी, संस्कृत भाषा देवा भाषा, पठत संस्कृतम वदत संस्कृतम, ऐसे। इसी तरह मेरी इच्छा थी आध्यात्म में जाना ऐसे।
अच्छा।
तो जब मैं इस तरह जब आईआईटी में पहुंचा, आईआईटी के पीछे एक नीति करके एक ऑर्गेनाइजेशन, उसके निकट एक चिन्मय मिशन था। तो स्वामी जी को मिलने के लिए गया, उनकी किताबें पढ़ा था पहले।
हाँ।
लेकिन स्वामी जब एक ब्रह्मचारी ने पूछा मुझे, आप आए हो इधर क्या है, क्यों मिलना है स्वामी को? मैंने बोला आश्रम में ज्वाइन करने की मन है। तो बोला ऐसा है क्या, तुरंत हम लेके जाएंगे आपको स्वामी जी के पास।
हम्म,
उस नाइनटीन नाइन्टी वन तक चिन्मयानंद जी थे उस समय, तो उनके पास लेके गए।
अच्छा। हम्म।
उनके कमरे से दस मिनट पहले वो निकल चुके थे हिमालय के लिए। तो बोला सॉरी स्वामी जी निकल गए यार, सॉरी।
ओ।
तो मैं मंदिर में थोड़ा बैठकर रुद्रम चमकम इत्यादि उच्चारण करके वापस लौटा गया आईआईटी में। आईआईटी के दिनों में मैं भस्म पहनता था ऐसे, भस्म पहनकर धोती कुर्ता, जैसे दक्षिण भारत में धोती ऐसे पहनते हैं धोती।
हम्म। Oh my God, amazing.
<laughs> ऐसे। और उधर ऐसे विचरण आईआईटी में जब जाते समय कुछ कुछ विद्यार्थी ऊपर नीचे देखते थे, किधर से आए व्यक्ति ऐसे, क्योंकि ये दक्षिण भारत में ऐसे पहनते हैं लोग ऐसे।
Yes, yes, yes.
तो एक दिन एक ये देखा, एक मारुति कार, मारुति कार को देखा, रेड कलर आ रहा था। तो उसमें अमेरिकी भक्त थे, हरे कृष्ण भक्त, वो लोग मृदंग करताल इत्यादि लेकर। तो मुझे एक लीफलेट मिला था कि Bhagavad Gita discourse hostel nine super lounge ऐसे मिला था। तो मैं वो लीफलेट को देखकर तुरंत वो प्रोग्राम में पहुंच गया। उधर हिज होलीनेस भक्ति विश्रम्भ माधव महाराज, वो पहला कार्यक्रम उनका सुना मैं।
Oh.
और अमेरिकी भक्त लोग आए थे, मैं ऊपर नीचे देखा, ये लोग लग लग रहे हैं कि किसी दूसरे लोग से उतरे हैं ये लोग, हाँ? क्योंकि तिलक पहने थे, शेव किया था, कंठी पहने थे, मृदंग बजा रहे थे, गा रहे थे। और महाराज जी इतने श्लोक कोट किया उन्होंने, हाँ? बड़ा आश्चर्य हुआ, ये तो अमेरिकी है, कितना श्लोक कोट कर रहे हैं ऐसे हैं। तो पूरा क्लास सुना, मेरे आंखों में आंसू निकला। तो हॉस्टल में आकर तुरंत मैं लिख दिया सब विद्यार्थियों को, हम्म? देखो अमेरिकी लोग आकर भारत में प्रचार कर रहे हैं, हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग सो रहे हैं, माया के गोद में सो रहे हैं हम लोग।
हाँ।
जग जाओ सब लोग कार्यक्रम में आओ। उस समय मैं एक भी माला नहीं करता था मैं, है? लेकिन सबको कार्यक्रम में बुलाया, सब विद्यार्थी वो नोटिस बोर्ड में मैं जो डाला था उसमें अनेक चित्र बनाने लगे, कार्टून्स <laughs> ऐसे। तो ये होने के बाद आ, मैं जुहू मंदिर में जाना चालू हो गया। इस ग्रेस रसराज प्रभु, मुकुंद माधव प्रभु, जीव गोस्वामी प्रभु, कपिला प्रभु, रामरूप प्रभु, ये सब भक्तों का बहुत कृपा मिली मुझे। अनेक प्रश्नोत्तर किया उनके पास। मैं देखा कि इतने संस्थाओं में, दर्जनों संस्थाओं में जाने के बाद ISKCON में मुझे दो चीज बहुत अच्छे लगे।
हाँ।
एक चीज है, शहर के बीच में रहो और दुखी जीवात्माओं को प्रचार करके उनको संसार सागर से ऊपर उठाओ, भगवत धाम लौटाओ। ये मुझे बहुत अच्छा लगा। ऐसा नहीं कि हिमालय में जाकर, हिमालय में बैठकर खुद की मुक्ति के बारे में सोचो, ऐसा नहीं है।
वाह।
दूसरा चीज़ मुझे अच्छा लगा ISKCON में, जैसे आपने देखा होगा तीन बंदर, बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो, बुरा मत बोलो, हाँ?
हाँ।
इसके बदले ISKCON में बोला कि आंखों से तुम भगवान के श्री विग्रह को देखो, कानों से भगवान के कीर्तन सुनो, हाँ? और मुख से भगवान की प्रसाद खाओ और भगवान की गुणगान करो। ये बहुत अच्छा लगा मुझे। इंद्रियों का इस्तेमाल भगवान की सेवा में हम लगा सकते हैं।
Yeah.
तो ये दो चीज के कारण मैंने सोच लिया कि ISKCON सबसे बढ़िया ऑर्गेनाइजेशन है, तो हम अगर जीवन को डेडिकेट करना हो तो ISKCON में करना अच्छा है, ऐसे हम सोच रहे थे।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो छह महीने लगभग हो गया, अ, जुहू मंदिर के से जुड़कर। एक दिन एक डिबेट, अ, का, अ, टॉपिक था, मैंने देखा कि डज गॉड एग्जिस्ट, हाँ, ऐसे एक टॉपिक दिया, दिया गया था आईआईटी में। हम्म, तो, अ, लगभग ग्यारह बारह टीम्स थे, दो दो लोग ऐसे टीम बनाकर। तो हम, हम लोग का डिबेट एवेल्युएशन हुआ। मैं गॉड एग्जिस्ट इसके पक्ष में मैंने डिबेट की थी, और दूसरा व्यक्ति नास्तिक, अ, उन्होंने गॉड डजंट एग्जिस्ट उसके ऊपर चर्चा की थी। लेकिन हम दोनों फ्रेंड्स ही हैं, हम दोनों फ्रेंड्स थे।
ओह।
तो उन्होंने पॉइंट बनाया था, मैंने पॉइंट बनाया था, और, अ, ये ग्यारह बारह टीमों में हमको चुना गया आईआईटी से। तो वो इंटर कॉलेज था, होने के बाद इंट्रा कॉलेज के लिए हम, अ, चौपाटी में गए। उधर भारतीय विद्या भवन में अनेक कॉलेजों से लोग आए थे, एक एक टीम एक एक कॉलेज ने भेजा था। उधर और एक टॉपिक था, इज वर्क वर्शिप, ऐसे। तो मुझे बहुत अच्छा लगा वो टॉपिक, क्योंकि मैं भगवत पढ़ता था पहले। तो मैं कर्मफल त्याग के बारे में बोला, मैंने बोला कि work is worship if you do कर्मफल त्याग टू गॉड, उसके ऊपर मैंने बोला था। तो वो डिबेट होने के बाद, अ, उस डिबेट के जज कौन थे? His holiness भक्ति रसामृत महाराज, हाँ, भक्ति रसामृत स्वामी महाराज। <laughs> और उस डिबेट के कोऑर्डिनेटर कौन थे?
वाह, वाह।
His grace Radha Gopinath Prabhu. हाँ, हाँ, तो राधा गोपीनाथ प्रभु कोऑर्डिनेटर थे।
ओह, ओके।
प्रोग्राम होने के बाद his holiness भक्ति रसामृत महाराज बहुत बिजी थे, अनेक विद्यार्थी उन, उनके निकट थे, इसलिए मैं राधा गोपीनाथ प्रभु के साथ मैंने कुछ बातचीत किया उनके साथ। तो उनके, उनके पास पूछ रहा था कि इज गॉड पर्सनल और इज गॉड इम्पर्सनल, तो विच वन इज ट्रू, भगवान क्या, भगवान आकार, भगवान का आकार है नहीं तो सा-, भगवान का साकार है निराकार है, इसके बारे में चर्चा किया मैंने।
हम्म।
और प्रभु जी ने अनेक पॉइंट्स बताया कि भगवान कैसे साकार हैं, हम्म, उसके लिए बताया हूँ।
ओह, ओह।
और बोले कि ये जो निराकार जो लोग, अ, जो लोग मानते हैं भगवान को, हाँ, वो भगवान को अपमान करते हैं, वो भगवान को निंदा कर रहे हैं, बोलते हैं कि भगवान को पाँव नहीं, भगवान को आंख नहीं, चेहरा नहीं, शरीर नहीं।
हाँ।
हाँ, ऐसे उन्होंने बोला। इस तरह का बातचीत हुआ उनके साथ, राधा गोपीनाथ प्रभु के साथ, बहुत लाभदायक हुआ। तो इस तरह उसके बाद, अ, परम पूज्य भक्त संत महाराज आईटी में आते थे। मैं धीरे धीरे 94 में ज्वाइन किया, उधर, अ, चौपाटी मंदिर में ज्वाइन किया मैं।
और आ, मैं आप आपके साथ इस तरह की वर्णन मैंने क्यों दिया आपको? आ, मेरे परिवार में मेरे पिताजी माताजी उन्होंने बहुत अच्छे संस्कार दी थी बचपन में। उनकी कृपा से हम आ, अनेक आध्यात्मिक विषयों को पढ़ना। मेरे पिताजी इंग्लिश प्रोफेसर थे, head of the department of English थे।
Okay.
वो पांच पांच किताब देते थे, Charles Dickens, Shakespeare, Oliver Goldsmith, ऐसे किताब हम पढ़ते थे, पूरा करके हम उनको देते थे और पांच देते थे वो ऐसे किताब।
My God. Uh, that's amazing.
<laughs> ऐसे इंग्लिश की किताबें भी देते थे, साथ साथ अच्छे अच्छे विषयों को भी सिखाते थे, जैसे रामायण महाभारत इत्यादि से। तो आ, ऐसे क्योंकि मुझे भगवान की कृपा से एक संस्कारी परिवार में जन्म मिली और अनेक साधु महात्माओं की संग किया मैंने, ढूंढता रहा। और क्रिश्चियन मिशनरी लोगों से मुझे मिशनरी स्पिरिट मिला, मैं उनको भी कृतज्ञ हूँ, क्योंकि वो लोग बहुत कसरत करते हैं प्रचार काम में। और अनेक मायावादी संस्थाओं में जाकर अनेक स्वामियों को मिला, उनसे आ, मैं खास करके डिसिप्लिन, डिसिप्लिन जीवन, एक नियमित जीवन, रेगुलेटेड जीवन, डिसिप्लिन जीवन, इस तरह उनसे सीखने को मिला।
Yes, yes. हाँ.
ऐसे उसके बाद वैष्णव संस्था में जुड़ने के बाद पता चला कि असली चीज में भगवान के भक्त ही सबसे श्रेष्ठ हैं। भगवान भी अपने भक्तों को बहुत प्रशंसा करते हैं। भगवान is in the pocket of भक्ता, ऐसे मुझे पता चला। <laughs> इसलिए भगवान के भक्त ही सर्वश्रेष्ठ हैं, उनके अनुगामी बनकर सिर्फ उनके पद चिन्हों में मैं चलना चाहिए। भाग्यवश श्रील श्रील प्रभुपाद और मेरे गुरु महाराज परम रामनाथ महाराज, इनके अनुयायी बनकर 94 में ज्वाइन किया। और उसके बाद जैसे amogh lila prabhu ने बोला कि पूना में 95 से हम रहे, उनके आदेशानुसार मेरे इधर अथॉरिटी हैं परम पूज्य गोपाल कृष्ण गोस्वामी महाराज, मेरे रिपोर्टिंग अथॉरिटी हैं परम पूज्य रामनाथ महाराज के साथ हम योगों के प्रचार करते आए हैं। और हम अपेक्षा भी करते हैं कि सारे भारत में ही नहीं, भारत का बहुत बड़ा कर्तव्य है। प्रभुपाद जी ने बोला कि भारत is a योग भूमि और पाश्चात्य देश भोग भूमि।
हाँ.
तो योग भूमि के लोगों का कर्तव्य है भोग भूमि में प्रचार करके भोग भूमि को योग भूमि बनाना। अगर भोग भूमि को योग भूमि नहीं बनाया तो वो रोग भूमि बन जाएगा वो।
Ah,
हाँ?
yeah, absolutely, absolutely.
हाँ। आज आजकल लोग रोग रोग प्राप्त होने के बाद ही लोग योग करते हैं। उसके बाद योगिक, किसी को ओबेसिटी हो गया तो उसके बाद योगिक प्रैक्टिस चालू करते हैं, इसके पहले से वो चालू कर सकते हैं।
Yeah, yeah.
तो इस इसके कारण उन्होंने योग के प्रचार करने के लिए बोले, तो हमने योग के प्रचार उधर से चालू की। भगवान की कृपा से अनेक कॉलेजों में, कंपनी में करते आए हैं। और आ, मैं भी बहुत प्रेरणा लेता हूँ अनेक युवकों के प्रचारों में, उनमें से amogh lila prabhu एक हैं। और आप amogh lila prabhu आपके छोटे छोटे प्रवचन, सारे दुनिया के कोने कोने में पहुंच गए हैं और पुणे के भी हमारे अनेक विद्यार्थी आपसे प्रेरणा लेते हैं। और आप अनेक कठिन प्रश्नों को, जटिल प्रश्नों को बहुत सरल जवाब दे देते हैं आप आसानी से। और आपके टाइटल्स जो होते हैं तुरंत लोगों को लगेगा अभी हमें देखना चाहिए अंदर क्या है, हा? ऐसे टाइटल्स होता है और बहुत अच्छे तरीके से आप समझ आते हैं। ये भी मेरा भाग्य है कि ऐसे अच्छे युवकों के प्रचारकों के साथ भी हमारा मैत्री है। तो आज के सत्र में मैं आज के इस डायलॉग में amogh lila prabhu से मैं विनती करूंगा कि युवकों के लिए उचित कुछ प्रेरणादायक चीज़ उनको भी बताए। और हालांकि मैं ये amogh lila prabhu को मैंने फ़ोन की थी ऐसे ही क्लैरिफिकेशन के लिए, उन्होंने बोला कि इस तरह हम डायलॉग कर सकते हैं।
हाँ, of course.
Yes Prabhu.
Very inspirational Prabhu ji. In fact मैंने जब सन 2011 में जब हम आपके सेंटर में आए थे, और मैं बताना चाहूंगा सभी को कि एक्चुअली हम यूथ प्रीचिंग सीखने के लिए आए थे प्रभु जी के सेंटर में, <clears throat> क्योंकि प्रभु जी जो है वहां से विभूति हैं यूथ प्रीचिंग करने के लिए, तो इसलिए हमने जो कुछ भी सीखा है और आज पूरी दुनिया में जो यूथ प्रीचिंग चल रही है उसमें कहीं ना कहीं सब के सब जितने यूथ प्रीचर्स हैं वो सब शागिर्द रहे हैं, स्टूडेंट रहे हैं his grace Radheshyam Prabhu ji का। और प्रभु जी ने अपनी जो जर्नी है इतने सुंदर तरीके से बताई, how he came to Krishna consciousness gradually by various devotees. Actually होता है कि हमने टिट्स एंड बिट्स यहाँ से वहां से कुछ सुने होते हैं और उसके बाद से स्टोरी जो है कभी कभी कुछ और ही भक्तों ने सुनी होती है और कुछ और ही डिस्कस हो जाता है। पर हमने सोचा कि ना इससे बजाय कि इसके ही कुछ और डिवोटीज हमें स्पेकुलेट की प्रभु जी कैसे आए थे, मेरे को इस बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं थी, गलत इन्फॉर्मेशन भी थी, बट यस आज प्रभु जी ने बहुत अच्छे तरीके से बताया कि और बड़े डिटेल तरीके से बताया कब कि, किस किस भक्त से मिले और क्या क्या कैसे कैसे हुआ और प्रभु जी किस तरह से भक्ति की ओर आकर्षित हुए। और प्रभु जी का पारिवारिक जीवन जो है, जो उनके माता पिता से संस्कार मिले हैं, उसका ही बहुत बड़ा हाथ हम देखते हैं कि प्रभु जी के अंदर इतना कल्चर है, और कल्चर में आप फ्लेवर जब भक्ति का आ जाए फिर तो सोने पे सुहागा हो जाता है। तो Prabhu ji it's really wonderful to hear from you Prabhu ji, बहुत ही इंस्पिरेशनल थी आपकी जर्नी। और ये तो प्रभु जी की सौम्यता है, तो प्रभु जी की विनम्रता है कि प्रभु जी के छोटे छोटे से स्टूडेंट अमोघ लीला दास को प्रभु जी मैत्री के, के सर्कल में रखते हैं। हम तो प्रभु जी के छोटे से सेवक हैं। प्रभु जी हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे ना, आज क्या लगता है आज का जो यूथ है उनके प्राइमरी इश्यूज क्या क्या है? जैसे हम देखा है डिस्ट्रैक्शंस हैं, वो फोकस नहीं रह पाते हैं, रिश्तों में जो है उनमें स्टेबिलिटी नहीं है, कमिटमेंट नहीं है, बड़ी रेस्टलेसनेस ही है। तो सबसे पहले तो हम ना डिस्ट्रैक्शन की बात करना चाहेंगे। इन योर ओपिनियन कि ये जो डिस्ट्रैक्शन है भला इससे कैसे बचें? आजकल मोबाइल फोन्स की डिस्ट्रैक्शंस हैं, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड की डिस्ट्रैक्शंस हैं, अब तो ड्रग एडिक्शन भी आ रही है, ड्रग एडिक्शन की भी डिस्ट्रैक्शन बच्चों में पाई जा रही है। ये पहले एक मूवी बनाई गई थी ऑन ड्रग एडिक्शन, उड़ता पंजाब, लेकिन आज पूरे इंडिया में, पंजाब नहीं पूरी पूरे इंडिया में ड्रग्स फैल रही है। ये भी एक बहुत बड़ा डिस्ट्रैक्शन का कारण है। तो सबसे पहले तो मैं जानना चाहूंगा ये सबसे बड़ी एडिक्शन जो है विच इज मोबाइल फोन्स, इनसे भला एक मॉडर्न यूथ किस प्रकार से बचे? हालांकि जैसे हम लोग भी, हमारे यहाँ पेरेंटल ऐप भी हैं, जैसे कि आ, कि वही जो गलत वेबसाइट्स पे ना जाए भक्त लोग हों या स्टूडेंट्स भी हों, और साथ ही इंटरनेट जो एक्सेस है उसको किसी न किसी के सुपरविजन में करें, पब्लिक में एक्सेस करें, वो अच्छा रहता है। साथ ही उसके आवर्स कुछ रिस्ट्रिक्ट करें, कुछ मिनट्स उसे रेस्ट्रिक्ट करें, उससे फर्क पड़ता है। लेकिन आपकी ओपिनियन में Prabhu ji, what would be the ultimate solution of this problem of getting distracted by social media, by other OTT platforms, media? तो ये इससे कैसे बचें और लाइफ में जो करना है उस पर फोकस कैसे रहें?
एक्चुअली रेगुलेशन एंड डिसिप्लिन, हाँ, ये अपने जीवन में लाना हो। रेगुलेशन का मतलब है टाइम पर खाना, टाइम पर सोना, टाइम पर पढ़ाई करना, टाइम पर खेलना, ये रेगुलेशन है। और डिसिप्लिन का मतलब है, डिसिप्लिन का मतलब है, हाँ, क्या, हाँ, अभी डिसाइपल शब्द से डिसिप्लिन आता है। हाँ, डिसाइपल का मतलब है शिष्य है। शिष्य वो किधर से आता है वो शब्द है? शस धातु से। हाँ, शस से आता है शास्त्र। शस का मतलब है कंट्रोल। हाँ, शास्त्र का मतलब है विधि विधान दिए गए हैं भगवान के, उसको हमें पालन करने से हम हमारा जीवन मंगलमय बन जाता है। शस्त्र का मतलब है तलवार, गदा, चक्र इत्यादि। जो लोग शास्त्र को नहीं मानते हैं उनके लिए शस्त्र रखा गया है। हाँ? जैसे असुर लोग होते हैं, शास्त्र को ना मानने के कारण उनको दंड प्राप्त होता है, वो दंडनीय है वो। तो उसी शब्द है शास्त्र शस्त्र शिष्य। शिष्य का मतलब है जो गुरु साधु शास्त्र के अनुसार अपने जीवन को मोल्ड करने के लिए वो तैयार है वो, हाँ? उसको बोलते हैं शिष्य, डिसिप्लिन उसको बोलते हैं हम। जैसे शास्त्र बताते हैं मातृवत परदारेशु, सब स्त्रियों को माता के रूप में देखो अपने पत्नी को छोड़कर। हाँ? परद्रव्येषु लोष्टवत, दूसरों के पॉकेट में हाथ मत डालो, उनके पैसा को मत छुओ, हाँ? खाली मत करो उनके पॉकेट को। आत्मवत सर्वभूतेषु, तुम जिस तरह ट्रीटमेंट चाहते हो दूसरों से उसी तरह उनको भी ट्रीटमेंट दो, इस तरह। तो ये सिविलाइज्ड बिहेवियर बोलते हैं, सुसंस्कृत जीवन है ये, ऐसे बताते हैं। इसी तरह आप देखेंगे आधुनिक दुनिया में डिस्ट्रक्शन का मूलभूत कारण क्या है, लोगों को मालूमात नहीं है सरल ज्ञान भी। जैसे उदाहरण दिया है कठोपनिषद में, एक रथ है उसमें पांच घोड़े हैं, पांच घोड़े को लगाम जो है खींचने के लिए रस्सी क्या है, रस्सी है, और उसको पकड़ा है ड्राइवर। एक सरल उदाहरण है, अभी ड्राइवर बुद्धि है और रस्सी मन है और पांच इंद्रिय घोड़े हैं। अगर इंद्रियों को नियंत्रण करना हो तो हमें घोड़ों को नियंत्रण करने के लिए रस्सी को खींचना चाहिए। इसका मतलब मन को नियंत्रण करना चाहिए। मन को नियंत्रण करने के लिए बुद्धि को मजबूत करना पड़ेगा, बुद्धि को मजबूत करने के लिए भगवत गीता पढ़ना पड़ेगा। हाँ? तो अनेक लोग आजकल भगवत गीता का सरल ज्ञान नहीं है। हाँ? देखिए, बुद्धि जो है वो पति जैसा है, मन जो है वो पत्नी जैसा है, और इंद्रिय जो है बच्चे जैसे हैं। कभी कभी बच्चा हट करता है, दुकान में जाकर नीचे गिरकर हाथ फेर रहा है तो ये कोको चॉकलेट कोको चॉकलेट ऐसे हिलाता है बहुत। हाँ?
तभी माता पति को देखकर बोलती है, अरे चिल्ला रहा है बेटा, पैसा दो उसको, कोको चल खिलाओ उसको, ऐसे बोलती है। पति बोलता नहीं, उसका दांत, दांत गिर जाएगा। वो बोलती है अगर उसका दा-, दांत गिरेगा नहीं गिरेगा प-, परवाह नहीं, अभी ये इतना सीन क्रिएट कर रहा है, हाँ, दुकान में, पैसा दो अभी, अभी से बोलते हैं। इसका मतलब है बच्चे खींच रहे हैं माता को, माता खींच रही है पति अपने पति को।
हाँ।
हाँ, इस तरह इस तरह हमारे इंद्रिय मन को खींच रहे हैं और मन एक कमजोर बुद्धि को नीचे खींच रहा है वो। इसलिए आधुनिक विद्यार्थियों को अगर मजबूत बनाना हो, उनका अंदर कन्विक्शन को मजबूत बनाना हो, उनकी बुद्धि को मजबूत बनाने के लिए उनको गीता नियमित रूप से पढ़ना चाहिए और उसके द्वारा मन को नियंत्रण कर सकते हैं। देखिए, मन को एक हाथी से तुलना कर सकते हैं। अभी हाथ, हाथी अनेक बार हम देखते हैं अच्छा भी होता है, आशीर्वाद देता है, हाँ? कभी-कभी लकड़ी उठाता है मनुष्यों के लिए, बहुत बड़ा लकड़ी को भी है। आप कभी देखते हैं हाथी के ऊपर भी एलिफेंट मार्च करते हैं ना, मार्च पास करते हैं उधर हमारे मायापुर में एलिफेंट प्रोसेशन, भगवान राधा माधव को।
हम्म।
इसका मतलब है हाथी को सड़क में आप चला सकते हैं भगवान को ऊपर रखकर।
यस।
हमको भी कभी कभी ऊपर लेता है, मनुष्यों को भी, करेक्ट है? देखा ना आपने एलिफेंट्स हैं, ऐसे अच्छे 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 कार्य करता है एलिफेंट, लेकिन वो ही, अ, जो प्राणी है हाथी जो होता है, अगर मदमत्त हो गया तो पूछो मत, हाँ? वो मनुष्यों को मारेगा, बड़े बड़े स्कूटर को उठाकर फेंकेगा, वो बड़े बड़े कार को भी तोड़ देता है वो, हाँ?
या।
और मदमत्त हाथी अनेक लोगों को मार डालता है इसे। इस तरह हमारे मन भी, मन को आजकल इन, मन का नियंत्रण नहीं कर पा रहे हैं युवक लोग, इसके कारण गलत दिशा में तेजी से भाग रहे हैं।
हम्म।
जैसे बाढ़ होता है ना, बाढ़ से काम नहीं होता, बाढ़ से पेड़ को उखाड़ देता है बाढ़, हाँ, घरों को तोड़ देता है, मनुष्यों को मार देता है। लेकिन उस बाढ़ को कुछ डिसिप्लिन चाहिए।
हाँ, हाँ।
इससे पहले से मैंने आपको डिसिप्लिन बोला, एक साइड डिसिप्लिन माता पिता, दूसरे साइड डिसिप्लिन टीचर, हाँ, और तीसरे गुरु, तीसरा डिसिप्लिन भगवान।
हम्म। हम्म।
अगर आप तीन डालेंगे तो डैम बन जाता है बाढ़। हाँ? अगर बाढ़ को आप डैम बना दिया, उसको नियंत्रण कर दिया आपने, धीरे धीरे पानी छोड़ सकते हैं आप आपने आपकी इच्छा अनुसार कभी भी। जैसे रेगुलेटर होता है ना इसमें हमारे गैस स्टोव में, धीरे धीरे छोड़ते हैं हम लोग।
हम्म, हम्म, हम्म।
इस तरह हमारे मन की शक्ति को धीरे धीरे छोड़ने के लिए बुद्धि को मजबूत करके मन को कंट्रोल करना चाहिए, तब इंद्रियों का दुष्प्रयोग नहीं होगा, तब डिस्ट्रैक्शन बंद हो जाएगा। मैं सरल, अ, दो तीन उपाय देकर, अ, देता हूँ इस प्रश्न को पूरा करने के लिए। एक, अ, अ, विद्यार्थियों को मैं बताता हूँ कि अगर आपका सेंस कंट्रोल नहीं है, हमेशा आप यूट्यूब वीडियो में चले जाते हो, गंदे गंदे चीज को देखते हो, तो सिंपल फोन रखो, ऐसे बटन मोबाइल रखो बस।
हाँ, हाँ।
हाँ?
Wow, that's amazing.
तो ये सरल चीज है। हाँ, दूसरा है, अगर नई नई स्मार्टफोन की जरूरत है, पढ़ाई के लिए भी जरूरत है, तो पेरेंटल कंट्रोल डाल देना चाहिए। तो हमारे कंप्यूटर में भी पेरेंटल कंट्रोल है, स्मार्टफोन भी पेरेंटल कंट्रोल है। पेरेंटल कंट्रोल अच्छा है, जो देखने के लिए उचित नहीं हो उसको छोड़ेगा ही नहीं। आप अगर प्र-, बटन दबाओगे तो अंदर जाएगा ही नहीं वो, है?
अनेक साइट्स को बंद करके रखा है इसे। तो ये भी, ये भी उचित है, माता पिता कर सकते हैं बच्चों को, विद्यार्थी खुद के लिए कर सकते हैं।
या
हाँ, नहीं तो ऐसे पाँच दस विद्यार्थी साथ में आकर एक निर्णय लेंगे कि हम लोग पेरेंटल कंट्रोल रखेंगे हमारे फोन्स में इस तरह है। और गंदे सहवास को छोड़ना चाहिए। आजकल स्त्री पुरुष की फ्री मिक्सिंग बहुत हो गया है आजकल।
या बिल्कुल सही।
हाँ? इसके, इसके कारण, इसके कारण, अ, अ, खास करके पुरुष जो हैं बहुत कमजोर हो गए अपने मन में, हैं, इंद्रियों में, और पढ़ाई के ऊपर, एकेडमिक्स के ऊपर फोकस नहीं। वो स्त्री हंसेगी, आलिंगन करके चली जाएगी, लेकिन इसका पूरा मति भ्रष्ट होकर स्वप्न करते करके रहता है इधर बैठकर। लेकिन वो स्त्री क्या करती है, वो फर्स्ट रैंक, अ, लेकर वो अमेरिका चली जाएगी वो, हाँ? अनेक बार देखा है कि उनको फर्स्ट थ्री रैंक्स कंप्यूटर साइंस में स्त्रियों को मिलता है अनेक स्थानों में। <laughs> हाँ?
हम्म, या
तो हमारे विद्यार्थियों को अगर मन की नियंत्रण करना चाहिए तो स्त्रियों को माता के रूप में देखना और पेरेंटल कंट्रोल रखना और गंदे सहवास को छोड़ना और एकेडमिक फोकस और स्पिरिचुअल फोकस, रेलवे लाइन जैसे, रेलवे लाइन में दो लाइन है, स्पिरिचुअलिटी एंड एकेडमिक्स, इसके ऊपर जोर देना चाहिए अभी।
यस
हम्म। और सही समय पर विवाह करके बच्चे पैदा कर सकते हैं, गृ-, गृहस्थ हो सकते हैं, लेकिन अभी से लेकर गलत दिशा में नहीं जाना चाहिए।
या
ये मेरा, it's two pen, two penny advice. अभी आपका सुनेंगे, amogh lila prabhu का सुनेंगे, आप बताइए amogh lila prabhu.
या प्रदीप, बिल्कुल बिल्कुल, मैं भी इसी लाइन में मैं सोचता हूँ कि ये सब करना चाहिए। और बाकी है कि सिंपल फोन रखें, जैसे हमारे यहाँ भी कई डिवोटीज ने क्या है स्मार्टफोन रखा हुआ है, लेकिन स्मार्टफोन में ना इंटरनेट फैसिलिटी नहीं है, तो उसमें फिर वो एक एक फोन की तरह ही काम करता है, क्योंकि जब इंटरनेट आता है तो सारे भूत प्रेत पिशाच तो इंटरनेट से ही घुसते हैं उसके अंदर, तो इसीलिए इंटरनेट नहीं है तो इंटरनेट है तो फिर वो मंदिर के वाईफाई से, और मंदिर के वाईफाई में क्या लॉग इन करना पड़ता है, सो इसलिए आप जहाँ भी जाते हैं फिर वो मंदिर के वाईफाई में तो खैर वो सुबह रहती है, but otherwise when I am carrying my phone so there is no internet.
<laughs>
तो ये जो है किसी बटन वाले फोन जैसा ही है, थोड़ा उसमें सुविधा बस थोड़ी ज्यादा होती है बटन वगैरह या टाइपिंग करने की, बट अदरवाइज तो उससे भी काफी हेल्प होती है प्रभु जी। और बाकी है कि मैं तो ये कहता हूँ स्पेशली जपा के समय में जो मोबाइल फोन है इट्स लाइक एन अप्सरा। जैसे पहले साधु महात्मा लोग तपस्या साधना करते थे तो आसपास अप्सराएं थोड़ी, आ, थोड़ा डांस वांस करती थी, तो फिर साधु महात्मा डिस्ट्रैक्ट हो जाया करते थे। तो इस तरह से अभी हमारे कलयुग में मोबाइल फोन हैं, दे आर द अप्सरास। तो इसलिए कई डिवोटीज मैं सजेस्ट करता हूँ जब आप चैंटिंग कर रहे हो, आपकी स्पिरिचुअल एक्टिविटीज में आप जब लगे हो, तो फोन को लेके आंखों से तो दूर कर दो, क्योंकि आंखों के आगे नजर आता है तो फिर वो डिस्ट्रैक्ट करता है। तो इसीलिए फोन को दूर रखें, कहीं ना कहीं अलमीरा में ऊपर, कहीं ना कहीं किसी को पकड़ा दें, वो अच्छा रहेगा। And then you can chant your round and get back, क्योंकि अप्सरा रहेगी तो क्या डिस्ट्रैक्शन रहती है कि okay let me let me pick it up. There was one survey, it mentioned that 78% लोगों से पूछा गया कि अगर आप कुछ नहीं कर रहे तो आप क्या करेंगे, तो उन्होंने कहा हम ना मोबाइल फोन उठाएंगे। 78%, which is a big number actually. So इसलिए वो जो, जो ऐसी चीजें हैं जो कि मन को भटकाती हैं उनको दूर रखना वाकई बहुत जरूरी है प्रभु जी। और आपने तो इतने सारे सजेशंस दिए हैं और आपने इसका जो प्रिंसिपली जो सोल्यूशन होना चाहिए एट द रूट, आपने वो सोल्यूशन भी दिया प्रभु जी। एक और चीज है प्रभु जी, वो ये है कि ना इवन, अ, ये, ये सेंस ऑफ ग्रेटिट्यूड भी नहीं है, रिलेशनशिप्स को मेंटेन कर पाना भी आजकल के यूथ के लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है। इसलिए हम देखते हैं कि ये जो डिवोर्स रेट है, they are increasing by leaps and bounds. Reason being वो कमिटमेंट, वो सेंस ऑफ सेक्रीफाइस, वो sense of service even towards one's own family नहीं है। मतलब भगवान तो खैर दूर की बात। सो जैसे प्रभुपाद जी बोला करते first one should be conscious, then one can be Krishna conscious. तो अभी कॉन्शियस लेवल पे ही जो है हम पंचर हो रखे हैं हमारे यूथ, तो उसके लिए आप क्या सजेस्ट करेंगे प्रभु जी?
इसका मूलभूत कारण है selfishness.
या
Selfishness stings like fish.
या <laughs>
ये समस्या है, स्वार्थ भावना। And selfless means what? Less, take less for yourself, give more. हाँ, yeah.
बहुत बढ़िया,
So we have to take less and give more. लेकिन आजकल का कल्चर क्या है? Grab more and give nothing. हाँ, सो एक्चुअली वैदिक कल्चर जो है, वैदिक संस्कृति, it is a giving culture, not a grabbing culture.
हाँ।
आप देखेंगे, जैसे एक बार हम लोग गए थे जयपुर में, राधा गोविंद जी के मंदिर में, सुबह हम ऐसे तीन प्रदक्षिणा किया, हजारों लोग आए थे उधर सुबह। हाँ? और कोई कड़सा कर दे रहा है, मिश्री दे रहा है, कोई कोई लड्डू दे रहा है, कोई मैसूर पाक दे रहा है। ऐसे में तीन बार प्रदक्षिणा किया, मेरा ब्रेकफास्ट पूरा हो गया, हाँ? पूरा पेट भर गया।
ओह।
हाँ? इस तरह लोग देते रहते हैं, देते रहते हैं। मंदिर में जाने से सद्भावना बढ़ता है, देने की आदत होता है, हम स्वार्थी नहीं बनते हैं। इस तरह बच्चों, माता पिता को सोचना चाहिए बच्चों की भलाई, बच्चों को सोचना चाहिए माता पिता की भलाई, पति को सोचना चाहिए पत्नी की भलाई, पत्नी सोचना चाहिए पति की भलाई। उदाहरण के लिए प्रभु जी बताते हैं कि लक्ष्मी नारायण जैसे पति पत्नी को रहना चाहिए, है? क्योंकि लक्ष्मी क्या करती है, भगवान नारायण के श्री चरणों को दबा रही है, पाद समान कर रही है। नारायण बोलते हैं बहुत हो गया, तुम अभी आराम करो, मेरे वक्षस्थल पर एक श्रीवत्स चिन्ह है ना, उधर स्थान है लक्ष्मी को आराम करने के लिए। भगवान बोलते हैं आराम करो आराम करो, वो बोलती है सेवा दूंगी सेवा दूंगी।
हाँ।
इस तरह संबंध होना चाहिए पति पत्नी के बीच में, ऐसे प्रभु जी बताते हैं।
हाँ, हाँ।
इसी तरह प्रभु रामचंद्र को जब वनवास के लिए चौदह साल जाने के लिए बोला गया, प्रभु रामचंद्र ने सीता माता को बोला कि हे सीते, तुम महल में ठहरो, तीन माताओं के साथ रहो, ये चौदह साल एक मिनट जैसे बीत जाएगा, मैं आ जाऊंगा। लेकिन सीता रोने लगी, हाँ? आपको अकेले कैसे मैं छोड़ सकती हूँ, हाँ? मैं आपके जहाँ सामने जाऊंगी आप पीछे जाएंगे, कुछ कांटा आएगा तो मेरे पाँव को चुभना चाहिए पहले, उसके बाद उसको निकाल दूंगी मैं।
हाँ।
हाँ? इस तरह उन्होंने हट करके, अभी सीता माता को दंड नहीं था जंगल जाने के लिए, हाँ?
ओ।
फिर भी उन्होंने बोला कि मैं आपके साथ आऊंगी। ऐसे अगर कोई आजकल के पति कोई होता तो पत्नी को बोलता था कि ये, प, ये पत्नी, मुझे दंड मिला है चौदह साल जाने के लिए, तुमको मेरे साथ आना ही पड़ेगा, नहीं तो कौन कुकिंग कौन करेगा मुझे जंगल में अकेले। हाँ? तो वो, वो पत्नी भी रोएगी, वो क्या बोलेगी, हाँ?
या, या, या।
नहीं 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 नहीं, दंड तो तुम्हारे लिए, मेरे लिए नहीं, मैं आराम करूंगी, तुम निकल जाओ, हाँ? ऐसे बोलेगी। इसलिए स्वार्थ का भावना को जागना पड़ेगा। हाँ? आप देख सकते हैं कि ये ग्रेटफुल आपने बताया, grateful, if you are not grateful we are grateful, ऐसे बताया गया है।
या।
अगर हम कृतज्ञ नहीं हैं हम बहुत बड़े मूर्ख हैं। आजकल के दिन में जैसे आपने बोला, बच्चों को माता पिता के पास कृतज्ञता नहीं है, टीचरों के पास कृतज्ञता नहीं है, और स्वार्थ भावना ज्यादा है।
हाँ।
इसके कारण अनेक बच्चे बोलते हैं माता पिता को, आप क्या हमारे लिए मैच देखेंगे, हम देख लेंगे, ढूंढ लेंगे खुद ही। तो वो, वो ऐसे दर्जनों पार्टनर चेंज करते हैं।
<laughs>
ऐसे कोई कृतज्ञता नहीं है, ऐसा उनको लग नहीं रहा है कि माता पिता को दुखित नहीं करना चाहिए, वो आदरणीय है, हाँ, ऐसे वो सोचते नहीं है।
Yeah. Yeah.
इसलिए मेरा सुझाव है कि रामायण जो आपने बहुत अच्छे तरीके से बताया, कितना 25 सेशन में बताया लगभग, है ना Ramayan.
Yes. Yes, yes.
हाँ, इस तरह अगर आपके रामायण को सुनेंगे, <clears throat> वो रामायण को सुनकर रामायण में आदर्श मनुष्य को कैसे जीना चाहिए, वो भ-, प्रभु रामचंद्र, सीता, लक्ष्मण, भरत, हर एक कैरेक्टर से हम सीख सकते हैं।
हाँ। हम्म।
हाँ? इस तरह हमारे विद्यार्थी सीखे और अपने जीवन में लागू करें, यही मेरा विनती होगा। हम्म।
Oh yeah, wonderful, really, really, Prabhu ji. हमने देखा रामायण के अंदर जो है जो एग्जांपल्स हैं, the sense of sacrifice which each and every character is carrying for the other person, sacrifice, sacrifice, sacrifice. There is so much love, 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 so much service, service, service. That's the Ramayan जो है सारी वास्तव में एक मैनुअल है कि रिश्तों को कैसे जीना चाहिए, वो रामायण हमें सिखाती है। That's, that's really perfect Prabhu ji. और प्रभु जी एक और रहती है प्रॉब्लम आजकल जो है वो है ओवर थिंकिंग की। पीपल आर ऑलवेज थिंकिंग, मतलब प्रोसेसर उनका हमेशा ऑन रहता है और दुनियादारी में रहता है, तो इसलिए उस प्रोसेसर में रैम बचती नहीं है राम जी के लिए, श्याम जी के लिए, because RAM is always occupied with thinking, sense of insecurity. So instead of saying Jai Siya Ram, people are saying Jai Siya Ram. RAM is always full, what to do? So किस तरह से ओवर थिंकिंग ये जो प्रॉब्लम है, इससे मतलब कैसे निकलें, ये सरलता कैसे लेकर के आए, मन की सरलता। Because मैं सुन रहा था एक समय राधानाथ महाराज को, महाराज ने कहा bhakti is very simple, chanting is very simple, chanting Hare Krishna is very simple, everything is very simple. There is only one thing difficult, to be simple. तो हमारा ये जो मन है ये सिंपल नहीं है, तो मन की सिंप्लिसिटी वाला कैसे लेकर के आए?
हम्म।
कॉम्प्लिकेटेड हो रखा है हमारा जो मन है, हमारे लाइफ स्टाइल इतने कॉम्प्लिकेटेड है, उसकी वजह से मन इतना कॉम्प्लिकेटेड है। सो भला इसको सरल कैसे बनाया जाए प्रभु जी?
हम्म। एक्चुअली जैसे आपने बताया, इसको माइंड चैटर बोलते हैं, इसको माइंड चैटर।
यहाँ या
माइंड चैटर का मतलब क्या है, रात को लेटने के बाद भी मन सोता नहीं है। हाँ, हाँ, तो प्लानिंग योजना बनाता रहता है, दिन में क्या क्या हुआ सोचता रहता है ऐसे।
या
<clears throat> जैसे कभी कभी, कभी कभी हम कंप्यूटर को बंद करके रखते हैं, शट डाउन किए बिना, अगले दिन गर्मा गर्म तवा जैसे हो जाता है, गर्म तवा जैसे हो।
यस यस
उसका कारण क्या है, अनेक फाइल्स या अनेक फाइल्स खुले थे, खुले खुला छोड़ दिया हमने अनेक फाइल्स, इस, इसके कारण गरम गरम हो गया अगले दिन ऐसे आपका अनुभव होगा ऐसे।
हाँ, एब्सोल्युटली। हम्म,
इसका मतलब हमें कंप्यूटर को क्या करना चाहिए, पूरा शट डाउन करके प्रॉपरली उसके बाद सुला देना चाहिए, अगले दिन हम खोल सकते हैं।
यस।
इसी तरह हमारे दिमाग भी, मन भी, मन में चाटर क्यों होता है, इस तरह मन भागने का मूलभूत कारण क्या है, वो हम भगवत गीता में प्र-, प्राप्त होता है।
हम्म,
जैसे कंप्यूटर में आप दो चीज देखेंगे, आप या तो इसे गोल गोल घूमता रहेगा, उसको हैंगिंग बोलते हैं, हैंगिंग। इस तरह तमोगुणी लोग, तमोगुणी लोगों का हैंगिंग होता है, तमोगुणी लोगों का, हाँ?
Yes, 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 बिल्कुल।
एक ही चीज के बारे में डिप्रेस हो जाते हैं, मोरोस हो जाते हैं, आत्महत्या की बातें सोचते हैं ऐसे। और दूसरी चीज कंप्यूटर में क्या होता है, हाई से अगर कुछ वायरस घुस गया तो टन, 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 ऐसे ऐसे जाता है, हाँ?
या
एकदम क्रेजी जाता है ऐसे, आपने देखा हो।
या या यस, यस, यस।
तो इस तरह मन भी कभी-कभी एक चीज करते समय दूसरे चीज के बारे में सोचता है, तीसरे के बारे में सोचता है, ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, एकदम प्रेशर बढ़ जाता है। भूतकाल के बारे में हम चिंता करते हैं और भविष्यकाल के बारे में सोच के डरते हैं क्या आने वाला है करके, हाँ?
या
इसके कारण मन बहुत भागता है, इसको माइंड चार्टर बोलते हैं इसको, हाँ?
या यस, यस।
लेटते समय भी जाग, जागृत अवस्था में भी इसका मूलभूत कारण आप देखेंगे क्या है, तीन चीज है, काम, क्रोध, लोभ। हाँ? ये हमारे मन, मन में ये तीन वायरस बैठे हैं, ये वायरस के कारण ही माइंड चार्टर हो रहा है, इतना तकलीफ दे रहे हैं ये सब चीज। लेकिन इन तीनों में से भी एक बहुत बड़ा असुर है, कौन है वो? काम है, हाँ?
हाँ, हाँ।
क्योंकि काम की, काम की तृप्ति नहीं हुआ वो क्रोध बनता है।
यस, यस।
जैसे मैं बता रहा था ना, एक, एक बच्चा मांग रहा है कोको चॉकलेट, एक दिया, दो दिया, तीन दिया, जितना देते जाओ वो मांगते रहता है, जब तक उसके बत्तीस दांत गिरते नहीं वो खाते रहेगा वो, हाँ? ऐसा है। क्या इसको बोलते हैं, इसको लोभ बोलते हैं इसको। लोभ का मतलब है, हाँ, ऐसे और मांगते जाना, और मांगते जाना, I want more, I want more, I want more, ऐसे।
हाँ।
और अगर उसको आप देते नहीं, उसको बोलते हैं कि अरे ज्यादा देने से तुम ज्यादा खाते रहते हो, नहीं देंगे हम तुमको, तो नीचे लोट पोटेगा, चिल्लाएगा, हाथ पर हिलाएगा, वो क्रोधित हो जाएगा।
हाँ।
इसका मतलब काम की तृप्त ना करने से वो क्रोध आता है, काम की तृप्त करने से लोभ आता है।
हम्म।
इसलिए काम ही सबसे बड़ा दुश्मन है। और काम का मतलब क्या है? Adamant desire for that which is prohibited.
हाँ।
जो वर्जित कार्य है उसके लिए आ, ये हट करना। जैसे रावण, रावण ने पहली बार जब सीता को देखा, बोला कि चाहिए ही चाहिए मुझे।
या
उसका बुद्धि, बुद्धि, बुद्धि का नट लूज हो गया। हाँ? उसने सोचा कि हाँ, सोचा नहीं कि अगर इसको उठा कर लेके जाऊंगा तो राम आकर मुझे वध करेंगे, पूरा सर्वनाश हो जाएगा। सोचने की क्षमता नहीं था, बुद्धि ऑफ हो गया उसका, फ्यूज ऑफ हो गया उसका।
या या यस, यस।
हाँ? इसे तो हमारे इस तरह ये इसको ही है लस्ट बोलते हैं। लस्ट का मतलब क्या? फ्यूज ऑफ हो जाता है, हाँ? सोचने की शक्ति नहीं है किसी व्यक्ति में।
या
Adamant desire for that which is prohibited, एक आसक्ति है अडमेंट डिजायर।
या
तो इसको क्या किया जाए इस लस्ट को लेकर, इस वासना को लेकर? देखिए बच्चों में भी हट है, बलून चाहिए, बलून चाहिए। जैसे मैंने जब छोटे बचपन में माँ को बोला कि मुझे वो एप्पल बलून चाहिए, माँ बोला एप्पल बलून मत मांगो बेटा, एप्पल खाओ, एप्पल खाने से तुमको पोषण मिलेगा। मैं बोला एप्पल नहीं चाहिए हमको, हमको एप्पल बलून चाहिए। माँ बोले कि देखो बलून फट करके विस्फोट हो जाएगा, तुमको काम में नहीं आएगा।
हाँ,
मैं बोला हमने विस्फोट होकर देखा नहीं अभी तक, हमको ये वही चाहिए।
अच्छा।
तो हमने बड़ा बलून लेकर गए, घर पहुंचने के पहले विस्फोट हो गया उसका। हाँ?
इस तरह आधुनिक दुनिया में देखते हैं, इसको मोह बोलते हैं। मोह का मतलब क्या है? जो हमारे लिए अच्छा नहीं वो चाहिए, जो हमारे लिए अच्छा है वो नहीं चाहिए, है?
हाँ,
यही मोह है।
हम्म,
इसलिए हम आ, काम का मतलब है वर्जित चीजों के पीछे नहीं भागना चाहिए। तो वर्जित चीज क्या क्या है कैसे पता चलेगा? वापस वही बात बोलूंगा मैं आपको, भगवत गीता पढ़ना चाहिए। है? गीता में भगवान बताते हैं, त्रिविधम नरकस्येदं द्वारं नाशनमात्मनः काम क्रोधः तथा लोभस्तस्मात् एतत्त्रयं त्यजेत्, ऐसे बताते हैं।
yeah,
तो बताते हैं कि तीन नरक के द्वार हैं अर्जुन, इस नरक के द्वार की ओर किसी बुद्धिमान इंसान को नहीं जाना चाहिए। क्या है? काम, क्रोध और लोभ, lust, anger and greed, L A G. L A G का मतलब आप लीड नहीं करते, आप लैग हो जाते हैं। हाँ, लैग का मतलब आप पीछे हट जाते हैं, आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे जीवन में।
yeah, yes, yes, yes.
हम्म? इसलिए काम को आ, मिटाकर प्रेम को जगाना चाहिए। हम्म? इसलिए आ, काम को मिटाने से प्रेम अगर जग जाता है, वो ही चेंज ऑफ हार्ट हम बोलते हैं, हार्ट ट्रांसफॉर्मेशन, हृदय के परिवर्तन। इसलिए भक्तों के साथ संग का मतलब क्या है? संग का मतलब तीन चीज है, spiritual discussion, knowledge transmission, heart transformation.
हम्म,
अगर किसी भक्तों को मिलते हैं तो हमें कुछ आध्यात्मिक चर्चा होनी चाहिए और उसमें नॉलेज ट्रांसमिशन होना चाहिए।
हम्म,
ओ, हमको ये मालूम नहीं था, अभी पता चल गया हमको, इसको हमारे जीवन में अप्लाई करेंगे हम। हाँ? और हार्ट ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब है हृदय में परिवर्तन। जो कोई स्वार्थ व्यक्ति है निस्वार्थ बनना चाहिए, कोई क्रूर व्यक्ति है एक अनुकंपा उनके अंदर जगना चाहिए। हाँ, इस तरह कोई कामुक है, हाँ, तो उसको परिवर्तन करके भगवान के ऊपर प्रेम जगा सकते हैं। हाँ, इस तरह हर एक व्यक्ति को इस तरह सोचना चाहिए कि हृदय में परिवर्तन कैसे हम लाए। तो काम को प्रेम के रूप में परिवर्तित करने के लिए सरल तरीका है हरिनाम का जप। हरे Krishna हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, ऐसे 108 बार भी जपिए, एक दिन में 10 मिनट लगता है आपको।
Wow.
ये क्या करता है हरिनाम जप? यह नाम श्रुति मात्रेण पुमान भवति निर्मल है, मन को निर्मल कर देता है ये नाम श्रुति से। है? ये तीन वायरस को भगा देगा वो बाहर। है?
हाँ,
हरिनाम का जप। जैसे अगर आपको खांसी हो गया तो विक्स डालते हैं ना इधर, आपने देखा एडवर्टाइजमेंट में किच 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 कुछ करता है, वो किच किच को निकालने के लिए क्या करते हैं, कुछ विक्स डालते हैं, वो उसके बाद निकल जाता है वो विक्स, वो किच किच।
हाँ, यस,
इस तरह काम क्रोध तीन वायरस जो है, काम क्रोध लोभ हमारे मन में, उनको मिटाने के लिए हरिनाम का विक्स डालिए अंदर, है?
हाँ, हाँ,
उसको तो ये उपाय भी पता है शास्त्र में, है? इस तरह हरिनाम, हरिनाम सब तरह के मल को मिटाता है।
हम्म,
यन्नाम श्रुति मात्रेण पुमान भवति निर्मलः, ऐसे बताता है। हरे कृष्ण। आप बताइए, आपके उपाय, आप कुछ उपाय बताइए amogh lila prabhu.
वाह।
Yes, yes, Prabhuji, of course, because I uh, have nothing else to say. बिल्कुल, you gave such a complete answer कि इसी तरह से एक्चुअली हम अपनी एडिक्शंस को भी संभाल सकते हैं, अपनी आदतों को संभाल सकते हैं, अपने रिश्तों को संभाल सकते हैं, ओवर थिंकिंग को संभाल सकते हैं। So lust, anger, greed, actually यही नर्क के तीन द्वार हैं और इन्हीं के पीछे जो है हम भागते भागते ओवर थिंकिंग करते रहते हैं और ये हमारे पूरे सर के रैम को खा जाती है।
<laughs>
So yes, so very true Prabhu ji. So it was really wonderful, Prabhuji. Firstly, your entire journey was very, very inspirational. और आपने आपके खुद के मुखार से हमने आज सुना, तो जितने भी कुछ डिवोटीज अगर जानना भी चाहते थे या कुछ अगर आधी अधूरी कहानी पता थी, लेकिन आपसे आज आपकी पूरी कहानी जानने को मिली कि किस तरह से आप, आप भक्ति में आए और आपकी वजह से सैकड़ों सैकड़ों यूथ आज भक्ति में आ रहे हैं, including myself. I have learned so much, Prabhuji, and I'll keep learning throughout my life. So I am so fortunate to have a spiritual teacher like you, Prabhuji. और उसके बाद फिर आपने आज हमें एडिक्शन के बारे में बताया, साथ ही आपने हमें रिश्तों को कैसे निभाया जाए ये भी वही बताया, ओवर थिंकिंग की प्रॉब्लम से कैसे बचा जाए ये भी आपने इतने सुंदर तरीके से बताया Prabhu ji. So so very grateful to you Prabhu ji, thank you very very much for your precious time. और मैं डिवोटी से रिक्वेस्ट करूँगा, जो भी डिवोटीज हैं देख, जो भी इसको देख रहे हैं इस वीडियो को, they can go on YouTube, they can search for Prabhu ji lectures, और साथ ही आप audio dot ISKCON desire tree में भी जा सकते हैं। प्रभु जी का पूरा फोल्डर है वहाँ पर, प्रभु जी वहाँ पर जपा टॉक्स भी हैं, वहाँ भगवद गीता के लेक्चर्स भी हैं, भागवतम लेक्चर्स भी हैं, फेस्टिवल लेक्चर्स भी हैं, ट्रेनिंग लेक्चर्स भी हैं, स्पिरिचुअल मैनेजमेंट लेक्चर्स भी हैं, lot of varieties there, so you can learn a lot from his grace Radheshyam Prabhu ji. तो मैं कुछ अगर बोल पाता हूँ उसमें primarily I have learned actually from Radheshyam Prabhu ji, so that's why इसलिए मैंने हमने प्रभु से रिक्वेस्ट किया और प्रभु जी ने अग्री किया यहाँ पर आने को, and he gave us his precious time. So we are so very grateful to uh, his grace Radheshyam Prabhu ji. Thank you so much Prabhu ji.
I actually want to thank you for one specific thing. आप आपके लेक्चर जो दे रहे हैं, खास करके आप अनेक लोगों की शंकाओं को आप दूर कर रहे हैं आपके लेक्चर्स में, चाहे वो साधना भक्ति हो, चाहे वो नास्तिकता के बारे में हो, चाहे विविध तरह के धर्म के मत हो। आधुनिक दुनिया आधुनिक दुनिया में बच्चों के मन में अनेक गलतफहमियाँ हैं। आप आप एक एक लेक्चर में आप उन गलतफहमियों को मिटा रहे हैं, वो बहुत अच्छी बात है। दूसरी चीज़ है, आप खास करके ये जो धार्मिक डायरेक्शन है, स्पिरिचुअल फोकस, हाँ, उस उससे आप डिविएट नहीं हुए हैं। आजकल अनेक विषयों के बारे में हम चर्चा कर सकते हैं। आप सिर्फ चाहते नहीं हैं कि लोग लोगों को कुछ सेल्फ हेल्प मिले। हाँ, सेल्फ हेल्प, आज सेल्फ हेल्प बुक्स में भगवान के नाम लिए बिना अनेक लोग अनेक हेल्प देते हैं, लेकिन आपके लेक्चर्स में मैं देखता हूँ कि भगवान को केंद्र बिंदु बनाकर, श्रील प्रभुपाद जी की शिक्षा को केंद्र बिंदु बनाकर इसको देना शुद्ध कृष्ण शिक्षा, देना शुद्ध कृष्ण शिक्षा, ऐसे गीत में हम गाते हैं। तो शुद्ध कृष्ण शिक्षा को आप प्रदान कर रहे हैं। जैसे भक्ति सरस्वती ठाकुर के संबंध में आपने वीडियोस बनाया था, हाँ, और रामायण और महाभारत और बाकी इस तरह आप अच्छे तरीके से प्रभुपाद की किताबों में दिए हुए दिव्य ज्ञान को लोगों तक पहुंचाने के लिए बहुत सरल भाषा में, बहुत आपके मनोरंजक छोटे-छोटे उदाहरणों के द्वारा, कहानियों के द्वारा, आपके स्वभाव इतने मधुर है कि अनेक लोग तुरंत सिद्धांत को पकड़ पाते हैं आपके लेक्चर्स के द्वारा। तो आपके ऊपर ज़रूर आपके गुरु महाराज की बहुत कृपा आशीर्वाद है, श्री प्रभुपाद जी के आशीर्वाद है। और मैं प्रार्थना करता हूँ कि आप इसी तरह बहुत भव्य तरीके से प्रचार करके ऐसे लाखों करोड़ों जीवों को भगवान के श्री चरणों में लेके आए और प्रभुपाद के मिशन में आप जोड़े। Hare Krishna.
Thank you, you are our inspiration. हम तो आपसे सीख रहे हैं और आपकी बात को थोड़ा रिपीट कर देते हैं तो हमें क्रेडिट मिल जाता है, but actually credit goes to you Prabhu ji. We are learning so much and we will keep learning Prabhu ji. Thank you very very much for your time. Hare Krishna.
Thank you. Hare Hare Krishna. Shri Prabhupada की जय।
जय Radheshyam Prabhu जी की जय। हरे कृष्णा।